Hello friends, good morning to jobkar. Jobkar पर आज से आपके लिए Science की एक सीरीज़ लाई जा रही है, जिसमें आपको Science के टॉपिक्स कवर कराए जाएंगे और उन टॉपिक से प्रीवियस ईयर में जितने भी टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो भी कवर कराए जाएंगे। आज का टॉपिक है Human Blood यानी कि मानव रक्त। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपको वीडियो अगर पसंद आती है और इन्फॉर्मेटिव लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और jobkar को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक।
सबसे पहले बात करते हैं कि Blood क्या है। अक्सर एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि रक्त क्या है। तो रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है या लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है। अब इसको तरल संयोजी ऊतक क्यों कहा जाता है? क्योंकि Blood तरल अवस्था में होता है, हमारे शरीर के एक पार्ट को दूसरे पार्ट से जोड़ने का काम करता है और ये बहुत सारी कोशिकाएं जैसे RBC, WBC और प्लेटलेट से मिलकर बना होता है, इसलिए इसको तरल संयोजी ऊतक कहते हैं। इसकी उत्पत्ति मीजोडर्म से हुई है। अब ये मीजोडर्म क्या है? तो मीजोडर्म की बात करते हैं। जब हम भ्रूणीय अवस्था में होते हैं तब तीन प्रकार की लेयर्स बनती हैं जो हमारे शरीर को बनाने का काम करती हैं। एक लेयर होती है एंडोडर्म। तो यहाँ पर आप लोग याद रखोगे एंडोडर्म से क्या-क्या बनता है। एंडोडर्म से अमाशय, लिवर, हमारी जो आंतें होती हैं और फेफड़े बनने का काम होता है। एक लेयर होती है जो होती है मीजोडर्म। तो मीजोडर्म से क्या-क्या बनता है? सबसे पहले मीजोडर्म से हमारा Blood बनता है, हमारी अस्थियां या बोन्स बनती हैं और हृदय की जितनी भी पेशियां होती हैं वो मीजोडर्म से बनती हैं। एक परत होती है एक्टोडर्म। इससे हमारे शरीर की जितने भी अंग होते हैं उसका जो बाहरी आवरण या कह सकते हैं, अ, शरीर के अंगों की लाइनिंग बनती है और हमारी स्किन बनती है। तो यहाँ पर रक्त की उत्पत्ति किससे होती है? मीजोडर्म नामक लेयर से होती है। Blood के मेन चार कंपोनेंट होते हैं, Plasma, लाल रक्त कण जिनको रेड ब्लड कार्प्यूस्कल्स कहते हैं, श्वेत रक्त कण जिन्हें व्हाइट ब्लड कार्प्यूस्कल्स भी कह सकते हैं और प्लेटलेट्स या बिंबाणु।
यहाँ पर Plasma Blood का लगभग 55% पार्ट बनाता है। लाल रक्त कणिकाएं, श्वेत रक्त कणिकाएं और प्लेटलेट्स Blood का 45% पार्ट बनाते हैं। इसके बाद बात करते हैं कि जो मानव का रक्त होता है उसकी प्रकृति क्षारीय होती है और Blood का पीएच मान 7.4 होता है। इसके बाद रक्त मनुष्य के भार का लगभग 7 से 8% होता है। सपोज कीजिए कोई व्यक्ति 100 किलो का है तो इसमें लगभग 7 से 8 किलो इसका वजन क्या होगा, रक्त के कारण होगा। इसके बाद जो स्वस्थ व्यक्ति है इसके शरीर में लगभग 5 से 5.5 लीटर तक रक्त होता है। अब यहाँ पर एक बात याद रखने की है, अगर यहाँ पर बात की जाए कि स्वस्थ पुरुष शरीर में कितना Blood होता है तो यहाँ पर आएगा 5 से 5.5 लीटर। लेकिन अगर बात की जाए कि स्वस्थ महिला के शरीर में कितना Blood होता है तो यहाँ पर स्वस्थ महिला के शरीर में लगभग 4 से 4.5 लीटर तक Blood होता है। इसके बाद बात करें कि Blood के फंक्शंस क्या-क्या हैं तो Blood हमारे शरीर के तापमान को नियंत्रित करने का काम करता है, फेफड़ों से ऑक्सीजन को लेकर शरीर के अन्य भागों में पहुंचाता है, सांस को बाहर छोड़ने के लिए शरीर की कोशिकाओं से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर उसे फेफड़ों तक पहुंचाता है और हमारे शरीर के जितने भी हॉर्मोन्स होते हैं उन्हें शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाने का काम करता है। इसके बाद बात करते हैं Plasma की, तो Plasma क्या है? यह रक्त का तरल भाग होता है। Blood का लगभग 55% भाग क्या होता है, Plasma होता है। इसके अगर कलर की बात की जाए तो ये पेल येलो या जिसको बोल सकते हैं हल्के पीले रंग का होता है। इसमें लगभग 90% तक पानी, प्रोटीन और कई अकार्बनिक लवण होते हैं। कुछ घुलनशील ग्लूकोज, एमिनो एसिड, वसा, यूरिया, हार्मोन्स और कई प्रकार के एंजाइम जैसे कुछ कार्बनिक पदार्थ भी होते हैं। Plasma में कुछ एंटीबॉडीज भी होते हैं जो बीमारियों और संक्रमण के खिलाफ शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को सहायता करते हैं। इसके बाद Plasma में मुख्यतः तीन प्रकार के प्रोटीन पाए जाते हैं। अब ये कौन-कौन से प्रोटीन होते हैं? एक होता है फाइब्रोनोजिन नाम का प्रोटीन। यह जो Blood की प्लेटलेट्स हैं उनके साथ मिलकर Blood का थक्का बनाने का काम करता है।
एक होता है एल्ब्यूमिन प्रोटीन, यह शरीर की परासरण क्रिया को संतुलित करने का काम करता है। और बात की जाए अगर ग्लोब्यूलिन प्रोटीन की, तो यह शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाने का काम करता है। कई बार ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि सीरम क्या है, तो अगर Plasma में से क्लॉटिंग फैक्टर्स, अब ये क्लॉटिंग फैक्टर्स क्या होते हैं, जितने भी रक्त का थक्का बनाने वाले कारक होते हैं उन्हें क्लॉटिंग फैक्टर्स कहा जाता है। तो यदि Plasma में से रक्त का थक्का बनाने वाले कारकों को निकाल दिया जाए तब उसे क्या कहा जाता है, सीरम कहा जाता है। इसके बाद बात करते हैं लाल रक्त कणिकाओं या रेड ब्लड कार्प्यूस्कल्स की, तो इसे इरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं। अब अगर इस नाम को दो पार्ट में डिवाइड करके पढ़ें तो एक हो जाएगा इरिथ्रो, जिसका मतलब होता है लाल रंग, और साइट्स का मीनिंग होता है यहाँ पर कोशिकाएँ। तो लाल रंग की कोशिकाओं को क्या कहा जाता है, इरिथ्रोसाइट्स कहा जाता है। ये कोशिकाएँ मध्य में अवतल होती हैं। RBC फेफड़ों से ऑक्सीजन लेकर उसे शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचाती हैं। ये RBC का मेन काम होता है कि फेफड़ों से ऑक्सीजन लेकर शरीर के विभिन्न भागों तक कैसे पहुंचाना है। इसके बाद इसमें हीमोग्लोबिन नाम का एक वर्णक होता है जो हिम नामक लौह वर्णक और ग्लोबिन नाम के प्रोटीन से मिलकर बना होता है और यही हीमोग्लोबिन हमारी जो RBC होती हैं उनको रंग देने का काम करता है। इसके बाद बात की जाए कि आरबीसीज का निर्माण कहाँ पर होता है, तो भ्रूणीय अवस्था में RBC प्लीहा या स्प्लीन और लाल अस्थि मज्जा, जिसको रेड बोन मैरो भी कहते हैं, इसमें बनती हैं। लेकिन जब व्यक्ति वयस्क अवस्था में पहुँच जाता है तो आरबीसीज केवल और केवल लाल अस्थि मज्जा में बनती हैं। वयस्क व्यक्ति के RBC में नाभिक नहीं होता है। या बात की जाए कि जितने भी वयस्क स्तनपायी होते हैं उनके RBC में किसी भी प्रकार का कोई नाभिक नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर एक अपवाद है, ऊंट और लामा के RBC में नाभिक होता है। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है कि निम्न में से किसके RBC में नाभिक नहीं होता, सॉरी किसके RBC में नाभिक होता है, तो यहाँ पर ऊंट और लामा के RBC में नाभिक होता है। अब बात करें कि आरबीसीज का जीवन काल कितना होता है, तो RBC लगभग 120 दिनों तक जीवित रह सकती हैं।
RBC को मापने में एक हीमोसाइटोमीटर नामक यंत्र का उपयोग किया जाता है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि RBC किसके द्वारा नापा जाता है, तो इसको हीमोसाइटोमीटर के द्वारा मापा जाता है। इसके बाद बात करते हैं श्वेत रक्त कण या व्हाइट ब्लड कार्प्यूस्कल्स की। तो व्हाइट ब्लड कार्प्यूस्कल्स को ल्यूकोसाइट्स, अब यहाँ पर साइट्स का मीनिंग मैंने बताया था कोशिका होता है, और अगर ल्यूको की बात करें तो ऐसी कोशिकाएं जिनमें किसी भी प्रकार का कोई वर्णक उपस्थित नहीं होता उन्हें ल्यूकोसाइट्स कहते हैं। अब इसमें किसी भी प्रकार का कोई वर्णक नहीं है, इसलिए इसको व्हाइट ब्लड सेल्स भी कहा जाता है। ये हमारे शरीर को संक्रमण से लड़ने में मदद करते हैं और हमें बीमारियों से बचाते हैं, क्योंकि ये रोग के कारक जैसे जीवाणु है, विषाणु है, फंगस है, इन सबको खाने का काम करते हैं। इसी कारण इन्हें शरीर की रक्षा प्रणाली का सैनिक भी कह सकते हैं। WBC RBC से आकार में थोड़े से बड़े होते हैं और कुछ श्वेत रक्त कणिकाएं संक्रमण का मुकाबला करने के लिए एंटीबॉडीज नाम के एक रसायन को बनाने का काम करती हैं। रक्त में WBC की संख्या RBC की संख्या के मुकाबले बहुत कम होती है। ब्लड में RBC थोड़े से ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं और WBC कम मात्रा में पाए जाते हैं। अब अगर यहाँ पर बात की जाए कि WBC कितने प्रकार की होती हैं, तो WBC पांच प्रकार की होती हैं: इसिनोफिल, बेसोफिल, न्यूट्रोफिल, मोनोसाइट्स और लिम्फोसाइट्स। यहाँ पर अगर फर्स्ट तीन की बात की जाए, इसिनोफिल, बेसोफिल और न्यूट्रोफिल की, तो इन तीनों को कणिकामय कोशिकाएं भी कह सकते हैं या ग्रेन्युलोसाइट्स भी कह सकते हैं। इसके बाद अगर बात की जाए मोनोसाइट्स और लिम्फोसाइट्स की, तो ये अकणिकामय कोशिकाएं या अग्रेन्युलोसाइट्स कहलाते हैं। अब ये कणिकामय और अकणिकामय क्या कहलाता है? सपोज करो ये कोई कोशिका है, इसके ऊपर कुछ कण चिपके हुए हैं, तो इन्हें क्या बोलेंगे? कणिकामय कोशिका। और यहीं पर अगर बात की जाए ये एक कोशिका है, इस पर किसी भी प्रकार के कोई भी कण नहीं है, तो इसे क्या बोलेंगे? अकणिकामय कोशिका। तो यहाँ पर इसिनोफिल, बेसोफिल और न्यूट्रोफिल ये कणिकामय कोशिकाएं हैं और मोनोसाइट्स और लिम्फोसाइट्स ये अकणिकामय कोशिकाएं हैं। यहाँ पर बात करते हैं कि इसिनोफिल क्या कार्य करता है, तो यह संक्रमण को रोकने का काम करता है और जितनी भी एलर्जिक क्रियाएं होती हैं उनके साथ काम करता है। अब अगर बात करें बेसोफिल की, तो WBC में सबसे कम पार्ट बेसोफिल का होता है, लगभग 0.5% से 1% तक ही बेसोफिल नाम की कोशिकाएं पाई जाती हैं। बेसोफिल दो प्रकार के एंजाइम्स निकालता है। एक होता है हिस्टामिन एंजाइम, यह शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। एक होता है हेपेरिन नामक एंजाइम, इस हेपेरिन नाम, नामक एंजाइम के कारण ही जो हमारा ब्लड होता है वो शरीर के अंदर लिक्विड अवस्था में पाया जाता है। इसके बाद बात करें अगर न्यूट्रोफिल की, तो ये जो न्यूट्रोफिल हैं वह WBC में सबसे ज़्यादा होती हैं, लगभग 60 से पैंसठ परसेंट भाग WBC में न्यूट्रोफिल का होता है। इसके बाद अगर बात की जाए मोनोसाइट्स और लिम्फोसाइट्स की, तो ये हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का काम करती हैं। और यहाँ पर लिम्फोसाइट्स की बात की जाए कि ये कितने प्रकार की होती हैं, तो लिम्फोसाइट्स भी दो प्रकार की होती हैं। एक होता है बी लिम्फोसाइट्स और एक होता है टी लिम्फोसाइट्स। तो आप इसको भी याद रखोगे, लिम्फोसाइट्स दो प्रकार के होते हैं। इसके बाद बात करते हैं ब्लड प्लेटलेट्स या बिंबाणु की, तो यहाँ पर इनको थ्रोम्बोसाइट्स भी कहा जाता है। अब थ्रोम्बोसाइट्स का मतलब है यहाँ पर ऐसी कोशिकाएं जो ब्लड को जमाने का या ब्लड को इकट्ठा करने का काम करती हैं, उन्हें क्या कहते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स कहते हैं। ये जो ब्लड प्लेटलेट्स हैं ये फाइब्रिनोजिन नाम के प्रोटीन से मिलकर ब्लड का थक्का बनाने का काम करते हैं। इनका निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। इनमें किसी भी प्रकार का कोई भी नाभिक नहीं पाया जाता। घाव लगने पर या कटने पर यह रक्त को जमाने में मदद करती हैं, जिसके कारण खून का बहना बंद हो जाता है। अब अस्थि मज्जा में कोशिकाओं से बनने वाली सभी रक्त कोशिकाएं स्टेम सेल्स कहलाती हैं। जितनी भी प्रकार की रक्त कोशिकाएं अस्थि मज्जा में बनती हैं उन सभी को स्टेम सेल्स कहा जाता है। ये आपका ब्लड का वीडियो था, मैंने आपको ब्लड समझाने की कोशिश की है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा।
आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और jobkar को सब्सक्राइब करें। Thank you.